Safety team, welcome back to SAFETY SKILL channel. दोस्तों 2022 आ चुका है, तो चलिए इस साल का शुरुआत हम लोग कुछ नई रिजोल्यूशन और न्यू लर्निंग के साथ करते हैं। तो दोस्तों आज का जो ये वीडियो है ये हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर दिन इसकी ज़रूरत पड़ती है और हर कोई इससे जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Road Safety. तो दोस्तों आज हम लोग देखेंगे कि Road Safety क्यों ज़रूरी है, उसके बाद देखेंगे कि इसके पीछे रीजंस क्या हैं और थ्री सेफ Road Safety के रूल्स जानेंगे। इसके बाद दोस्तों मैं लास्ट में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि वाई Road Safety. तो दोस्तों यहाँ पे कुछ डाटा लिखा हुआ है जिससे आप जान सकते हैं कि वाई Road Safety, मतलब क्यों Road Safety बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग वन बाय वन जाएंगे। फर्स्ट पॉइंट है more than two million people die each year on the world's road accident. Okay, हर साल केवल रोड एक्सीडेंट की वजह से टू मिलियन से ज़्यादा पीपल लोग मर जाते हैं और वन मिलियन में टेन लाख होते हैं। ओके, मीन्स बीस लाख से ज़्यादा लोग, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। कई एक्सीडेंट ऐसे होते हैं जो कि रिपोर्ट ही नहीं किए जाते हैं, सो मीन्स ग्राफ इससे बड़ा है। Second point, between twenty and fifty millions suffer non fatal injuries. Non fatal injuries दोस्तों इसके उसको बोलते हैं जिसमें लोगों की मृत्यु नहीं होती है, चोट लगती है, ठीक है। Third, over 90% of the world's fatalities on the roads occur in low income and middle income countries which have only 48% of the world's registered vehicles. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है कि 90% से ज़्यादा जो फैटेलिटीज़ होती है वो लो इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में होती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है कि उस कंट्री के ऊपर बोझ और ज़्यादा बढ़ जाता है। Next point, almost half of those who die in road traffic crashes are pedestrians, cyclist और मोटर मोटरसाइकिलिस्ट। तो इसमें से जो आधा से अधिक जो लोग हैं वो ऐसे होते हैं जो पेडेस्ट्रियंस मीन्स पैदल चल रहे राही होते हैं, साइकिलिस्ट साइकिल चलाने वाले लोग होते हैं जो कि साइकिल से चलते हैं रोड पर, और थर्ड जो है वो मोटरसाइकिल। मीन्स ये तीनों लोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा अनसेफ रोड पर हो जाते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये लोग अनसेफ चलते हैं, मीन्स ये जब रोड पर चलते हैं तो अनसेफ हो जाते हैं, कोई इन्हें मारकर जा सकता है, कोई भी फोर व्हीलर अगर इनसे टच करती है तो इनके साथ एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है। So next point, road traffic injuries are the leading causes of death among people aged 15 to 29। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जिनकी एज 15 से लेकर 29 तक होती है उन लोगों में ये केसेस ज़्यादा होती है, ठीक है। The second cause of the death for those aged 5 to 14 means under age riding जो होती है वो होने की वजह से एक्सीडेंट का रेट जो है थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। Next, Every day more than 1000 young people under the age of 25 years are killed in the road traffic crashes globally. हर दिन एक हज़ार से ज़्यादा लोग केवल रोड एक्सीडेंट में मर रहे हैं, वो भी 25 साल से कम के लोग। ठीक है, ये सब पॉइंट्स जो है दोस्तों याद करने वाली है। Unless action is taken, road traffic injuries are predicted to double in low and middle income countries. आने वाले दिनों में अगर इस पर एक्शन नहीं लिया गया तो ये जो एक्सीडेंट का जो डाटा है टू मिलियंस का, ये और डबल हो सकता है, मीन्स फोर मिलियन फाइव मिलियन तक हो सकता है। Okay, next, in India more than one lakh thirty thousand people die each year in road accident. केवल भारत में, हमारे देश में एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा लोग केवल रोड एक्सीडेंट में मारे जाते हैं, वो भी हर साल। Okay, next, do you know in every four minute one person dies by the road accident in India? Her चार मिनट में एक लोग रोड एक्सीडेंट की वजह से इंडिया में मरते हैं। इसके बाद भी दोस्तों ये बता दूं कि बहुत सारे केस ऐसे हैं जो भी जो कि रिपोर्ट नहीं होते हैं। ओके, मीन्स ग्राफ इससे बड़ा ही है। आगे, road accidents contribute twenty to fifty percent of total accidents in a heavy industry. तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये safety professional as well as जो नॉर्मल पीपल्स हैं जो सेफ्टी के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं रखते हैं उनके लिए भी है। मीन्स ये एक, एक तरह का अवेयरनेस और ट्रेनिंग वीडियो है। ठीक है, तो जो सेफ्टी प्रोफेशनल है वो इस चीज़ को ज़्यादा समझेंगे इस पॉइंट को। Road accidents contribute twenty to fifty percent of total accidents in a heavy industry. Heavy industry में जो एक्सीडेंट होते हैं उसका रेशियो होता है twenty to fifty percent of road accident. Means जो भी एक्सीडेंट होता है उसमें पचास प्रतिशत तक का जो हिस्सा होता है वो रोड एक्सीडेंट का होता है। Next point, many company witnesses fatal on road every year. बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जिसमें हर साल रोड एक्सीडेंट होते हैं। किसी भी कंपनी में जब कोई एक्सीडेंट होता है तो ये बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाता है, जिसकी वजह से कई चीज़ें कंपनी को खोनी पड़ती है। इसलिए कोई भी कंपनीज नहीं चाहती है कि उनके अंदर में कोई भी एक्सीडेंट हो। ओके, बट रियलिटी ये है कि हर साल कोई ना कोई रोड रोड एक्सीडेंट में मारा जा रहा है। मीन्स इम्प्रूवमेंट उतना ज़्यादा अभी नहीं हुआ है। Last point, most of the accidents happens in a industry of ex gratia cases that is that is accidents while coming और गोइंग फ्रॉम ड्यूटी आउट। बहुत सारे केसेस कंपनीज में मेनली उस समय होते हैं जब लोगों के ड्यूटी आने का टाइम होता है और ड्यूटी से जाने का टाइम होता है, जिसे हम लोग एक्सग्रेसिया भी बोलते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये हम लोग देख लेते हैं कि एक्सीडेंट क्यों होते हैं, आखिर रीजंस क्या है, कौन रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए।
तो दोस्तों इसमें टोटल मैंने टेन रीजंस लिखे हैं और ये केवल टेन ही नहीं है, टेन से ज़्यादा रीजंस है। अगर रीजंस लिखने लगे तो ऐसे बहुत पचास से ज़्यादा रीजंस हो सकते हैं, ठीक है। तो मैंने टेन लिखे हैं टोटल यहाँ पे। चलिए वन बाई वन देख लेते हैं। So first reason is over speeding. Second, over speeding मतलब जो स्पीड लिमिट है उससे ज़्यादा चलाना, ठीक है, गाड़ी को, जो कि आजकल टीनेजर्स ज़्यादा चलाते हैं। Use of mobile and earphones, ये बहुत ही कॉमन हो गया है हर एज के लोगों के लिए, खास करके टीनेजर्स। मोबाइल फ़ोन का यूजेस बहुत ज़्यादा हो गया है। आप इस इमेज से रिलेट कर पाएंगे इस लाइन को। Third point, wrong overtaking. Wrong overtaking की वजह से काफ़ी सारे एक्सीडेंट होते हैं। हर दिन आप लोग रोड पर देखे होंगे किसी न किसी की बहस होती रहती है कि आपने इधर से क्यों मुड़ा है, उधर से क्यों मुड़ा है, तो ये डेली का है। Fourth point, driving under influence of alcohol और drugs, it is a common issue of road accident. Okay, so कभी भी हमें गाड़ी अंडर इन्फ्लुएंस ऑफ अल्कोहल और एनी ड्रग नहीं चलाना है। इससे क्या होता है, हम इस, इस, इस रीज़न की वजह से हम अपने आप को भी खतरे में लाते हैं और दूसरे के लिए भी खतरे का रूप बन जाते हैं। सो फिफ्थ रीज़न, रैश और negligent driving, that is zigzag driving. जो टीनेजर्स होते हैं वो काफ़ी रैश ड्राइविंग करते हैं, दूसरे को इग्नोर करते हुए एकदम स्पीड में Zig zag Driving करते हैं। आजकल तो बहुत ही ये ज़्यादा हो रहा है, जो नहीं होना चाहिए, जिसकी वजह से जो ऐसे लोग हैं जो कि सेफली रोड पर चलते हैं उन्हें काफ़ी दिक्कत हो जाती है। So next point, sixth, violation of traffic of the violation of the traffic rules and signs. जो traffic rules and साइंस है उन उसे तोड़कर कई लोग रोड एक्सीडेंट का कारण बन जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसमें मैं traffic rules के जो साइंस हैं, जो साइनेज बोर्ड्स हैं, उनका मीनिंग उसमें अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है, जो कि तरह तरह का बोर्ड आप रोड पे देखते हैं, कोई ट्रायंगल होता है, कोई स्क्वायर होता है, कोई गोल होता है, तो उसका क्या मीनिंग है और उसमें उसे हमें कैसे समझना चाहिए वो उस वीडियो में मैंने समझाया। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा इस वीडियो के बाद, ताकि आपको और अवेयरनेस हो सके। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग चलते हैं। फैटिग और इनसफिशिएंट रेस्ट, मीन्स जब आप रेस्ट नहीं करते, लगातार ड्राइविंग करते हैं तो इसकी वजह से एक्सीडेंट होती है। बहुत सारे जो नाइट में एक्सीडेंट होते हैं लॉन्ग टूर वाले हाईवे पे, वो मैक्सिमम इसी की वजह से होते हैं। Eighth point, performing stunt while driving. ये आजकल थोड़ा नया हो गया है, जब जो टीनेजर्स होते हैं वो गाड़ी चलाते हुए स्टंट करते हैं दूसरे को इम्प्रेस करने के लिए, दूसरे को वो थोड़ा होता है ना स्वैग दिखाने के लिए।
So ninth point, negligent of safety gears like helmet, seat belt and etcetera. ये तो आजकल का बहुत ही कॉमन हो गया है। हम लोग हेलमेट और सीट बेल्ट केवल पुलिस से बचने के लिए पहनते हैं, अपने सेफ्टी के लिए नहीं। बट दोस्तों हमेशा याद रखिए कि हेलमेट और सीट बेल्ट ये हमें दूसरों के लिए नहीं पहनना है, खुद के लिए पहनना है। इससे अल्टीमेटली हमारी सेफ्टी होता है, ना कि पुलिस का। और वो तो अपनी ड्यूटी पे लगे हुए हैं, उन्हें तो एक जो उनका बजट मिला है गवर्नमेंट की तरफ से, वो उन्हें टारगेट मिला है, वो टारगेट पूरा करना है, तो वो फ़ाइन काटेंगे ही। बट आपको अपना सेफ्टी देखना है। हो सकता है आपका जहाँ एक्सीडेंट हो वहाँ पुलिस ना हो और आप हेलमेट ना पहने हो तो आपके साथ काफ़ी गंभीर चोट लग सकती है आपको। इसलिए ध्यान में रहे कि आप किसी भी रोड पे चलें और घर से निकले तो हेलमेट और सीट बेल्ट जो भी सेफ्टी गियर्स है मैक्सिमम वो यूज़ करें। So last point, under age driving, ये बहुत बड़ा रीज़न है इंडिया में। अंडर एज ड्राइविंग होने की वजह से एक्सीडेंट होता है। सो, दोस्तों यहाँ टोटल मैंने टेन रीजंस बताए हैं। आई होप आप ये समझ पाए होंगे। इसके अलावा और भी कुछ पॉइंट्स हैं, वो भी रीजंस हैं एक्सीडेंट के। मैं ऐसा नहीं बोलूँ कि वो रीजंस नहीं है, बट वो मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किए हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। Three steps for safe driving. दोस्तों मैंने इसको थोड़ा आसान करने के लिए थ्री स्टेप में मैंने डिवाइड किया है कि कैसे आपको समझना चाहिए कि मुझे एक सेफ ड्राइविंग कैसे करना है। ओके, तो ये से थ्री स्टेप क्या है। फर्स्ट है बिफोर ड्राइविंग। बिफोर ड्राइविंग हमें क्या करना है, क्या देखना है, क्या चेक करना है। सेकंड पॉइंट, ड्यूरिंग राइडिंग, गाड़ी चलाते हुए हमें क्या देखना है, किस किन बातों को ध्यान में रखना है। And the last one is after riding. Okay, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग देखते हैं। So first point is before riding and the point one, carry your valid driving licence and documents of vehicle. गाड़ी से जुड़े जितने भी कागजात हैं वो सभी आप अपने पास रखें, या तो आप सॉफ्ट कॉपी में रखें जो आजकल चल रहा है, नहीं तो आप हार्ड कॉपी ज़रूर रखें और उसे अच्छे से एक प्लास्टिक वगैरह में बांध करके ताकि वो पानी में भीगे भीगे और ख़राब ना हो। Okay, the second point is inspect the vehicle visibly, specially brakes, clutch, lights, indicators, tyre pressure, horn and fuel. Okay, घर से निकलने से पहले ये सब चेक्स आपको ज़रूर करने हैं। These are the important check points. Okay, अगर ये इनमें से कुछ भी ख़राब होगा तो हो सकता है घर से निकलते ही आपका एक्सीडेंट हो जाए, इसलिए इससे चेक करने से चेक करना बहुत ज़रूरी है। So third point is use safety belts before starting the L M V. दोस्तों एल एम वी का मतलब होता है लाइट मोटर व्हीकल, जितने भी फोर्स उसे हम लोग एल एम वी बोलते हैं। ओके, उसमें चार सौ सात आ सकता है, सभी तरह के कार्स आ सकते हैं, एस यू वी आ सकते हैं, एक्स यू वी आ सकते हैं, ये सभी एल एम वी में ही काउंट होते हैं। ओके, तो कभी भी आप एल एम वी चलाएँ लाइट मोटर व्हीकल तो सीट बेल्ट का ज़रूर यूज़ करें, for your safety, not for police. So fourth point, tread depth of the tyres should not be less than the thickness of the match stick. इसका क्या मतलब है दोस्तों कि आप ये जो पिक्चर देख रहे हैं ये टायर का, इसमें जो इसका जो ट्रेड्स है यहाँ पे, मीन्स जो गहराई है, जो गड्ढा है वहाँ पे, वो गड्ढा इतना होना चाहिए कि वो उसमें अगर हम लोग एक मैच स्टिक डालें यानी माचिस की तीली डालें तो वो ढक जाए पूरा। ठीक है, अगर वो नहीं छिप रहा है और वो दिख रहा है, मीन्स उसका जो टायर का जो थिकनेस है वो कम हो गया है और वो घिस गया है, वो अब चेंज करने के सिचुएशन पे है, उसे हमें चेंज कर देना चाहिए। Okay, so fifth point is use crash helmet with visor of ISI registered mark only, both driver and pillion. Pillion उसे बोलते हैं दोस्तों जो गाड़ी के पीछे बैठता है, ठीक है। यानी अगर आप टू व्हीलर, टू व्हीलर चला रहे हैं तो टू व्हीलर में एक ड्राइवर होता है और उसके एक पीछे जो लोग बैठते हैं उसे हम लोग पिलियन कहते हैं। सो दोस्तों ये जो फिफ्थ पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल मार्केट में बहुत ही सब स्टैंडर्ड हेलमेट मिल रहा है, तो हमें हमेशा आईएसआई रजिस्टर्ड जो हेलमेट होता है उसे ही यूज़ करना है, ये बहुत ही ध्यान में रखिएगा। सिक्स्थ पॉइंट, हेलमेट तो हम लोग लगाते हैं दोस्तों, बट हम लोग क्या करते हैं, जैसे पुलिस को देखते हैं उसे सर पर रख लेते हैं, बट उसका चिन स्ट्रिप यूज़ नहीं करते हैं। और जब एक्सीडेंट होता है, जब हम लोग रोड पे गिरते हैं तो हेलमेट कहीं और फेंका जाता है और हम कहीं और फेंका जाते हैं। तो इसलिए हमेशा जो भी चिन स्ट्रिप है, मीन्स जो यहाँ आपको चिन पे लगाना होता है, शुड बी टाइटेंड सफिशिएंटली, बहुत ही अच्छे से टाइट, टाइट होना चाहिए। जो नेक्स्ट पॉइंट है seventh, check no one is laying under near the vehicle. कोई भी आपके गाड़ी के आसपास सोया हुआ ना हो। कई बार होता है कि जैसे कोई 407 वगैरह हो, उसके नीचे कोई मजदूर वगैरह सो जाता है, ठीक है, या आपके कार के नीचे कोई जानवर सो जाता है, कुत्ता बिल्ली कोई भी हो सकता है। तो वो चेक करें कि कोई भी जानवर आपके आसपास सोया हुआ ना हो, ना जानवर ना इंसान, कुछ भी, ये इंश्योर कर लेना अच्छा होता है। Eight point, your hands and feet should be dry and clean for better grip. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम लोग ध्यान नहीं देते हैं कि आपका जो हाथ है वो एकदम ड्राई और क्लीन होना चाहिए, उसमें किसी भी तरह का तेल ग्रीस कुछ भी लगा हुआ नहीं होना चाहिए, जिससे अच्छा ग्रिप होगा, ठीक है, अगर हम लोग ड्राई और क्लीन रखेंगे। Next point, ensure first aid box and tool box. So दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हमें इमरजेंसी में काम आता है। ऐसे जनरली हम इस, हम इसे ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं, बट ये हमेशा इमरजेंसी में काम आता है। हमेशा गाड़ी में एक छोटा सा फर्स्ट एड बॉक्स रखें और टूल बॉक्स रखें। टूल बॉक्स जिसमें हम लोग छोटा मोटा, अ, पेचकस वगैरह रखते हैं, उसे हम लोग टूल बॉक्स कहते हैं। Next eleventh, headlight, indicators, mirrors and switches should be dust free. जो भी हेडलाइट्स है, हेडलाइट्स है आपके गाड़ी के, इंडिकेटर्स है, मिरर्स है एंड स्विचेस है, वो सभी डस्ट फ्री होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि हम लोग कई बार अब इंडिकेटर्स तो आप जला दिए, बट मान लीजिए उस पर डस्ट पड़ा तो वो पीछे वाले को दिखा नहीं, तो कई बार क्या होता है वो पीछे वाला आकर आपको मार देता है, ठीक है, क्योंकि वो बोलेगा कि आपका लाइट तो दिखा ही नहीं, इंडिकेटर तो दिखा ही नहीं, बट आपने बोला, आप बोलेगा, आप बोलेंगे कि मैंने तो जलाया था, तो इसके वजह से कई बार लड़ाई हो जाती है और एक्सीडेंट भी हो जाता है। So last point is keep saved all emergency number in your mobile. Very important, जितने भी इमरजेंसी नंबर है वो सभी अपने फ़ोन में सेफ रखें। वो घर वाले के हो सकते हैं, नियर हॉस्पिटल्स के होते हैं। मान लीजिए अगर आप कंपनी में हैं तो हर कंपनी में एक इमरजेंसी नंबर दिया जाता है, उसे अपने फ़ोन में सेफ रखें। ओके, सो, ये है बिफोर राइडिंग, गाड़ी चलाने से पहले हमें क्या-क्या तैयारियां करनी है। अब हम लोग देखते हैं कि ऐसी कौन सी बातें हैं जो हमें गाड़ी चलाते हुए ध्यान देना है। So first point is do not use mobile while driving in any vehicle whether it is hand hand hold और हैंड फ्री। किसी भी तरह का गाड़ी हो, हैंड होल्ड हो या हैंड फ्री हो, आपको मोबाइल यूज़ नहीं करना है। No mobile when you are in vehicle, no means no. Okay, कोई भी इमरजेंसी हो आपको मोबाइल यूज़ नहीं करना चाहिए। Second point, follow the speed limit as indicated on roads. Her roads में दोस्तों, हर, हर रोड का अलग अलग स्पीड होता है, ठीक है। जहाँ हॉस्पिटल है उसका, उस रोड का स्पीड अलग होगा, जहाँ स्कूल है उसका स्पीड अलग होगा, जो हाईवे है उसका स्पीड अलग होगा, ठीक है। तो हर रोड का अपना अपना स्पीड लिमिट होता है और ये हर रोड पर शो किया हुआ रहता है, एक बोर्ड लगाया रहता है। तो उस स्पीड लिमिट के अकॉर्डिंग ही हमें उस रोड पर चलना चाहिए, ठीक है। ये हमेशा ध्यान रखिएगा। Third, blow the blinkers indicators thirty metre before turning on the road. कई बार हम लोग क्या करते हैं, तुरंत लाइट जलाते हैं ब्लिंकर और तुरंत घूम जाते हैं। ये अनसेफ तरीका है। हमेशा एटलीस्ट थर्टी मीटर बिफोर, जहाँ भी हमें मुड़ना है उससे थर्टी मीटर बिफोर हम ब्लिंकर को जलाएं और उसके बाद वहाँ से टर्न ले सकते हैं। ये सेफ तरीका है। Fourth, always overtake in case of urgency from the right hand side of the vehicle. जिस व्हीकल को हम लोग ओवरटेक कर रहे हैं हमेशा उस गाड़ी के राइट हैंड साइड से ही हमें क्रॉस करना है। Okay, keep safe distance, braking distance of two second minimum from vehicles ahead. दोस्तों सेफ डिस्टेंस डिस्टेंस उसे बोलते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप एक कार चला रहे हैं तो आपका जो कार का जो लेंथ है वही सेम लेंथ आपको अपने आगे मेंटेन करना है, वो कहलाता है सेफ डिस्टेंस। ओके, ताकि आप अगर सडन ब्रेक भी मारें तो आप, आपका आगे वाले से कोई टक्कर ना हो। So six point, use high beam only in case of emergency. दोस्तों जो आपका हेडलाइट होता है उसमें हाई बीम होता है और लो बीम होता है, ठीक है। तो हाई बीम में जब हम लोग हेडलाइट यूज़ करते हैं तो क्या होता है कि वो जो बीम है एकदम सामने वाले के लिए आँख पे मारता है, जिसकी वजह से वो रोड नहीं देख पाता है और उसके साथ एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट हमारे साथ नहीं, उसके साथ हो जाता है, ठीक है। इसलिए बेटर होगा आप हमेशा लो बीम में ही गाड़ी चलाएं, और हाई बीम कहाँ चलाना है, जब आप हाईवे वगैरह में कभी जा रहे हो तो वहाँ यूज़ करना चाहिए। Okay, next point, seventh, stop at zebra crossing and allow the pedestrian to cross the road first. जो भी पेडेस्ट्रियन है, पैदल राही हैं, उन्हें जेब्रा क्रॉसिंग से पार करने पहले देना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए आप भी जेब्रा क्रॉसिंग पे हैं और कोई पैदल राही भी है जो जेब्रा क्रॉसिंग पार कर रहा है, तो पहले कौन पार करेगा, जो पैदल राही है, ठीक है। आपको वहाँ थोड़ा वेट करना चाहिए और उन सभी को पहले अलाउ करना चाहिए। आपने देखा होगा हर जगह यूज़ होता है, विदेशों में भी, और हमें ये बचपन से पढ़ाया भी जाता है, बट हम इसे गौर नहीं करते हैं। So eighth point, at all crossing follow the rule, stop, look and proceed. कहीं भी क्रॉसिंग पे वो दो राह हो सकता है, चौराहा हो सकता है, गोल चक्कर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वहाँ पर हमेशा थोड़ा धीरे हो, देखें अगल बगल, उसके बाद वहाँ से आगे बढ़े। ये आपको हमेशा नियम फॉलो करना है, ये आपकी सेफ्टी के लिए है। Ninth, stop before the stop line on the road at the traffic signal. Her traffic signal के पास एक लाइन होता है, देखिएगा वहाँ जेब्रा क्रॉसिंग होता है और जेब्रा क्रॉसिंग के ठीक पहले एक लाइन होता है, हमें उस लाइन के ठीक पहले रुकना चाहिए, ठीक है, न कि जेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर चढ़कर। अगर हम लोग जेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर चढ़कर ही अपना गाड़ी खड़ा कर देंगे तो वहाँ से पार करने वाले रोड पार नहीं कर सकेंगे, ठीक है। ये छोटी छोटी मगर बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं दोस्तों, आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। Next, be aware from the construction और excavation job on the road. आपने तो देखा ही होगा कि इंडिया में हर जगह कहीं ना कहीं एक्सकवेशन और कंस्ट्रक्शन का काम रोड पर होता ही रहता है, जिसकी वजह से आए दिन एक्सीडेंट होते रहते हैं। तो ये हमेशा आपको ध्यान में रखना चाहिए गाड़ी चलाते समय कि किस रोड पर कहाँ एक्सकवेशन हो रहा है और कहाँ पे कंस्ट्रक्शन काम होता है। कई बार कंस्ट्रक्शन या एक्सकवेशन काम करने वाले लोग सेफ्टी फॉलो नहीं करते, ना वो बैरिकेड करेंगे, ना आपको कुछ इंडिकेट करेंगे, ना फ्लैगमैन रखेंगे। कई बार लोग उसमें गिर जाते हैं, इसलिए ये आप ही को ध्यान रखना पड़ता है, उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है। So eleventh, do not drive the vehicle in zigzag manner. Zigzag manner में, यानी जिगजैग मतलब किसको बोलते हैं, सांप जैसा गाड़ी चलाना, वैसे हमें गाड़ी नहीं चलाना चाहिए। Twelve, do not drive the vehicle on pedestrian और footpath, follow your lane only. गाड़ी जब आप चला रहे हैं तो हमेशा अपने ही लेन में चलाएं, कभी भी फुटपाथ का यूज़ ना करें और जो पेडिस्ट्रियन का रास्ता है उस पर गाड़ी ना चलाएं, जिससे एक्सीडेंट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। So thirteen point, follow the traffic signals and sign boards. जो भी ट्रैफिक सिग्नल्स हैं, लाइट्स हैं, साइन बोर्ड्स हैं तरह तरह के, वो सभी को आपको समझना चाहिए और फॉलो करना चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ देखकर इसे सीख सकते हैं, जान सकते हैं। So fourteen point, always give way to pass the ambulance and fire brigade. जब भी आप रोड पर गाड़ी चला रहे हैं तो आपको हमेशा एम्बुलेंस और फायर फायर ब्रिगेड जो है इन्हें प्रायोरिटी देना चाहिए। और दोस्तों ये भी मैं बता दूं कि अगर आप एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड को एक्सेस नहीं दे रहे हैं, पास नहीं दे रहे हैं, और वो आपको धक्का मारते हुए निकल भी जाती है तो उनके ऊपर केस, कोई केस नहीं बनता है, ठीक है, आपके ऊपर उल्टा केस हो सकता है, इसलिए हमेशा उसे पास दें। Sixteen point, give access to animals, physically impaired person. जो भी एनिमल्स हैं और फिजिकली इम्पेयर्ड जो लोग हैं, जो फिजिकली चैलेंज्ड लोग हैं, उसे रोड पार करने का मौका देना चाहिए, ठीक है। कई बार भीड़ भाड़ में वो रोड पार नहीं कर पाते हैं तो उन्हें हमें प्रायोरिटी देना चाहिए। And the last point is use mirrors for safe driving, don't use hands for signals. India में हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर अपने हाथ निकाल के ही दूसरे को सिग्नल दे देते हैं। जब लेफ्ट मुड़ना हो तो लेफ्ट हैंड निकाल लेंगे और जब राइट मुड़ना हो तो राइट हैंड निकाल लेंगे और तुरंत मुड़ जाएंगे। ये बहुत ही अनसेफ मैनर है, हमें हाथों का यूज़ नहीं करना चाहिए, हमें इंडिकेटर्स और मिरर्स का यूज़ करना चाहिए कहीं भी टर्न लेने के लिए। आई होप आपको ये समझ आया होगा। मैंने मैक्सिमम पॉइंट्स ऐड करने की कोशिश किया है ताकि कुछ भी ना छूटे और मैक्सिमम पॉइंट्स आपको फॉलो करें जिससे आप सेफ ड्राइविंग कर पाएँ। ओके।
So last is after riding. अब ये इसमें क्या पॉइंट्स हो सकते हैं दोस्तों कि लास्ट हमें क्या करना है। आप तो सीधे गाड़ी खड़ा करेंगे और घर में भागेंगे या ऑफिस भागेंगे, जो भी है, बट यहाँ भी हमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ध्यान में रखनी है। So first point is park the vehicle at the designated places only and use hand brake for L M B. Designated place का मतलब होता है जो भी गाड़ी खड़ा करने का जगह है जहाँ वहीं खड़ा करे, कहीं भी गाड़ी खड़ा कर कर ना चला जाए, ठीक है। Park the vehicle at designated place only. जैसे आप ऑफिस वगैरह या मॉल में कहीं देखे होंगे, एक गाड़ी खड़ा करने का पर्टिकुलर जगह होता है, उसी को हम लोग डेजिग्नेटेड प्लेस कहते हैं, ठीक है। Second point is always cross the road behind the vehicle after parking. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, और इसमें ये बोला जा रहा है कि कभी भी आप रोड पर गाड़ी खड़ा किए, ठीक है, मान लीजिए आपने लेफ्ट साइड में सटाकर गाड़ी खड़ा किया और आपको राइट साइड जाना है पैदल, तो आप किधर से जाएंगे? गाड़ी खड़ा करके हमेशा अपनी गाड़ी के पीछे से जाइएगा, ठीक है। ये हमेशा सेफ मैनर होता है। और दूसरी बात, एक और पॉइंट ऐड कर देना चाहता हूँ कि जब मान लीजिए आप बस से उतर रहे हो, ठीक है, बस से अगर आप उतर रहे हो तो कभी भी बस के आगे से आपको रोड क्रॉस नहीं करना चाहिए, ओके। रोड क्रॉस करने का मतलब लेफ्ट टू राइट नहीं जाना चाहिए या राइट टू लेफ्ट अगर आप आना चाह रहे हैं। हमेशा गाड़ी के पीछे से, गाड़ी को पहले निकल जाने दीजिए, उसके पीछे से, वहाँ से पीछे से कुछ दूर हटने के बाद आप राइट टू लेफ्ट या right to left, left to right आइए। So third point, always look for even surface to park your vehicle. हमेशा समतल जगह पर अपनी गाड़ी को खड़ा करें। Fourth point, use main stand to park your two wheelers for better stability. हमेशा जो बाइक बाइकर्स होते हैं, बाइकर्स को हमें हमेशा अपना मेन स्टैंड यूज़ करना चाहिए, नॉट साइड स्टैंड। जगह के अनुसार आपको ये बेटर होगा। अगर आप गीली जगह पर खड़ा करेंगे तो मेन स्टैंड क्या होता है, ज़्यादा आपके लिए सही होता है। So next point is maintain safe distance from other parked vehicle. गाड़ी भी लगाते समय कई बार जैसे मान लीजिए जहाँ पर लाइन लगी हुई है गाड़ी की, वहाँ पर आपको ये चीज़ गौर करना है कि अगल बगल जो गाड़ी है उससे एटलीस्ट एक से दो फीट दूर पर ही अपनी गाड़ी को खड़ा करें, जिससे क्या होता है कि एक्सीडेंट होने का चांस कम रहता है। कई बार आप गाड़ी निकालते निकालते ही गिर जाते हैं और आपको चोट लग जाती है। कई बार क्या होता है कि आप गाड़ी तो अपनी निकाल लेते हैं सेफली, बट बाकी सभी गाड़ी गिर जाती है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। गाड़ी गिरने से आग लगने का भी चांस हो सकता है। So six point, you can barricade your vehicle in parking area for proper access. अगर आप कई बार आप अपनी बिल्डिंग के नीचे या फिर ऑफिस में कई जगह ऐसे होते हैं पार्किंग के, जहाँ पर आपको गाड़ी खड़ा करने के साथ साथ वहाँ पर उसको बैरिकेड करने का भी फैसिलिटीज़ दिया जाता है, तो वो अगर आप करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा आपकी गाड़ी के लिए, ठीक है।
सो, ये ये सब हमें कब ध्यान रखना है? गाड़ी चलाने के बाद हमें ये सब चीज़ें ध्यान रखना है। So seventh point, do not park your vehicle near electrical equipment like transformers, electrical panels और बिलो ओवरहेड लाइंस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कोई भी इलेक्ट्रिकल पैनल या ट्रांसफार्मर के पास आप अपने गाड़ी को खड़ा ना करें। क्यों? क्योंकि आपके गाड़ी में डीजल और पेट्रोल्स होते हैं जो कि हाईली फ्लेमेबल होते हैं और ट्रांसफार्मर और इलेक्ट्रिकल पैनल से मान लीजिए अगर एक भी चिंगारी कॉन्टैक्ट में आए तो वहाँ पर एक्सप्लोड हो सकता है, इसलिए हमेशा ध्यान में रखिए। And the last point is park your vehicle away from direct sun contact. Okay, तो दोस्तों आई होप आपको ये जो थ्री स्टेप्स हैं फॉर सेफ राइडिंग आपको समझ आया होगा। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि लोग सेफली ड्राइविंग करें, जो भी सेफ्टी के रूल्स हैं वो समझें, हमें कैसे गाड़ी चलाना है वो समझें, गाड़ी चलाने से पहले क्या देखना है वो समझें और गाड़ी चलाने के बाद हमें क्या देखना है वो समझें। ओके, सो ये एक अवेयरनेस प्रोग्राम की तरह है जो कि आप अगर आप ड्राइवर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। ओके, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी को दबा दें ताकि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी ऐसे इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियोज़ मिल सके। तो दोस्तों जो इम्पोर्टेंट बात है वो मैं आपको बता दूं, जैसे कि हर मौसम में जो ड्राइविंग स्किल होता है वो अलग-अलग होता है। इंडिया में जैसे चार तरह के सीजन्स होते हैं, तो गर्मी में हमें जो हमारा जो ड्राइविंग स्किल है वो अलग होना चाहिए, जो ठंड में है वो अलग होना चाहिए और बरसात में अलग होना चाहिए। ठीक है, तो स्पेशली बरसात में क्या होता है दोस्तों कि हम लोग हम लोगों को जो डिफें डिफेंसिव ड्राइविंग है वो उस पर फोकस करना चाहिए। ओके, क्योंकि इस बरसात में काफ़ी फिसलन भरी सड़क हो जाती है और उसमें सब कुछ नॉर्मल ही रहता है। तो हमें जो बरसात का मौसम है उसमें काफ़ी काफ़ी चीज़ें ध्यानों काफ़ी चीज़ों को ध्यान में रखकर हमें गाड़ी चलाना चाहिए। ओके, इसके अलावा दोस्तों एक पॉइंट और बता दूं कि जब भी आप रोड पर एक्सीडेंट होता है तो आप किसी भी किसी के साथ भी एक्सीडेंट होता है तो आप उसे डायरेक्ट हॉस्पिटल ले जाकर पहुंचा सकते हैं। इसमें आपका आप पर कोई केस नहीं बनता है, ये अभी इंडिया में रूल बना है। ठीक है, ऐसा आप ये ना सोचिए कि उसे मैं अगर पहुंचाऊंगा तो मेरे ऊपर केस हो जाएगा, मेरे ऊपर ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक है, क्योंकि इसके लिए रूल बन बन चुका है, इसलिए किसी को भी मदद करने में हिचकिचाए नहीं। आप किसी की भी मदद कर सकते हैं और आप उसे हॉस्पिटल तक पहुंचा सकते हैं और आप उसकी जो डिटेल्स है, जो भी जो भी आपके पास डिटेल्स है कि यहाँ एक्सीडेंट हुआ है इस तरीके से हुआ, वो आप वहाँ पहुँचा बता सकते हैं और वहाँ से बताकर आप आराम से निकल सकते हैं। आपके ऊपर किसी भी तरह का कोई कार्रवाई नहीं होगा। ओके दोस्तों, आई होप आपको इंपॉर्टेंट लगा होगा।